हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मैं हूं CA Pankaj sarawagi और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सीएमए इंस्टीट्यूट ने जो आपका सिलेबस 2016 का जो कि इस बार लास्ट अटेम्प्ट है दिसंबर 2023 के लिए mock test paper MTP issue कर दिए हैं, आप सभी को पता है। और पेपर नंबर 10 जो है cost and management accounting and financial management, उसका इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन पेपर भी रिलीज कर दिया और सॉल्यूशन भी रिलीज कर दिए, सॉल्यूशन भी रिलीज कर दिए। तो आज की वीडियो में हम इंस्टीट्यूट ने जो question paper with solution release किया है वो हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और कुछ क्वेश्चंस का सॉल्यूशन जो कि इंस्टीट्यूट ने काफी ट्रिकी तरीके से दिया है उसको मैं यहां पे आपको इजी वे में भी डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ। तो ये है दिसंबर 2023 के लिए सिलेबस 2016 के लिए cost and management accounting and financial management का मॉक टेस्ट पेपर सेट 1 और सेट 1 ही रिलीज किया इंस्टीट्यूट ने, एक ही सेट रिलीज किया और एक ही करेंगे क्योंकि न्यू सिलेबस के लिए दो दो सेट आ रहे हैं बट ओल्ड सिलेबस के लिए केवल एक ही सेट। रीजन ये कि ओल्ड सिलेबस में हमें ऑलरेडी एग्जाम का पैटर्न पता है, जबकि न्यू सिलेबस में उन्होंने एग्जाम का पैटर्न चेंज किया है जिसकी वजह से उन्होंने दो दो सेट रिलीज किए। जैसा कि हमें पहले से ही पता है 100 मार्क्स का हमारा पेपर होता है, इसमें दो पार्ट होते हैं, एक है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग और एक होता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो पार्ट ए है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग और पार्ट बी आपको देखने को मिलेगा फाइनेंशियल मैनेजमेंट। इस पूरे 100 मार्क्स के पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए अपने पास 3 घंटे होते हैं। और अगर एग्जाम पैटर्न की बात करूं, सेम है जो पहले चल रहा था, लाइक क्वेश्चन नंबर 1 है जो कि कंपलसरी होता है, जिसमें आपको कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग में 6 एमसीक्यू देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद 4 मैच द फॉलोइंग और सिमिलरली 4 ट्रू फॉल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। Then cost and management accounting का जो सेक्शन 2 होगा इसमें आपको 4 क्वेश्चन दिए जाएंगे, क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5, जिसमें से आपको 3 अटेम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन की वेटेज 12-12 नंबर की रहेगी। तो 14 मार्क्स का आपका हो गया MCQ plus match the following plus true false और 36 मार्क्स का आपको सेक्शन 2 में 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और सेम जो पैटर्न है वो आपका सेक्शन बी, पार्ट बी जो है फाइनेंशियल मैनेजमेंट उसमें रहता है। एक बार दिखा देता हूं आपको, ये सॉल्यूशन वाला पार्ट है, सेम रहता है पार्ट बी फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसमें भी आपको 6 MCQ, 4 fill in the blank, 4 match the following और 4 आपको ट्रू फॉल्स देखने को मिल जाते हैं। देन आपको 4 क्वेश्चन गिवन होंगे, क्वेश्चन नंबर 7, 8, 9, 10, जिसमें से आपको 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने।
अगर एक बार मैं आपको प्रैक्टिकल और थ्योरी का एनालिसिस भी करवा दूं थोड़ा सा, तो सर जो अपना एमसीक्यू, मैच द फॉलोइंग और ट्रू फॉल्स आता है, ये थ्योरी आता है। लेकिन इसके बाद जो question number two, question number three, question number four, ये जो तीन क्वेश्चन होते हैं ये प्रैक्टिकल रहते हैं और क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो थ्योरी रहता है। तो मेरा सजेशन तो हमेशा यही है, गो फॉर प्रैक्टिकल। तो question number second, third, fourth आपको एग्जाम में अटेम्प्ट करना चाहिए थर्टी सिक्स मार्क्स के लिए, और MCQ match the following true false तो करना ही है। सिमिलरली एफएम के अंदर भी ऐसा ही देखने को मिलता है, जो आपका MCQ match the following true false है ये आपको थ्योरी, और उसके बाद जो चार क्वेश्चन है उसमें question number seven, question number eight और क्वेश्चन नंबर नाइन, ये जो तीन क्वेश्चन है ये प्रैक्टिकल देखने को मिल जाता है थर्टी सिक्स मार्क्स का। क्वेश्चन नंबर टेन थ्योरी होता है। तो एग्जाम का पैटर्न में किसी तरीके का कोई चेंज नहीं है सिलेबस दो हज़ार सोलह की अगर बात करें तो उसके अंदर। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए हर बार एग्जाम से पहले इस तरीके की मॉक Test series लेकर आते हैं, जिसमें मैं जो अपने सब्जेक्ट है वो तो आपके साथ डिस्कस करता ही हूं, लाइक कॉस्ट अकाउंटिंग हो गया, Cost FM हो गया, फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो गया, ओएमएसएम हो गया, Final में एससीएम एसएफएम ये सब हो गए। और बाकी भी जो हमारे टीचर्स हैं वो भी मॉक टेस्ट पेपर वगैरह आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel का लिंक गिवन है, वो आप ज्वाइन कर सकते हो Free Test Series के लिए, जो कि दिसंबर 2023 के लिए तो देखो फिनिश हो चुकी है, बट जून 24 के लिए अगर आप अपीयर कर रहे हो और ये वीडियो देख रहे हो तो जून 24 के लिए ऑफकोर्स हम मार्च अप्रैल के आसपास Free Test Series लेकर आते हैं। मेरे सारे सब्जेक्ट्स की cost accounting, OMSM, financial management, management accounting, final में एससीएम एसएफएम, इनके हम Free Test Series लेके आते हैं। वो अगर आप देना चाहते हो जून 24 के लिए, जो कि मार्च 24 के आसपास स्टार्ट होगी, उसके लिए आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा Mobile App भी है हमारा, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हो, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। और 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 जो मैं सॉल्यूशन आपको दिखाने वाला हूं, ये सॉल्यूशन तो इंस्टीट्यूट ने रिलीज कर दिए, बट कुछ क्वेश्चंस मैं अपने तरीके से भी सॉल्व करवाऊंगा ताकि आप उनको और ज्यादा बेटर तरीके से अंडरस्टैंड कर सको। तो उसका अगर PDF आपको चाहिए तो आप हमें WhatsApp कर सकते हो, आपको PDF मिल जाएगा। बट WhatsApp में आपको क्लियरली लिखना पड़ेगा कि आपको चाहिए क्या। कई बार बच्चा लिखता है सर PDF चाहिए, तो PDF चाहिए से नहीं समझ में आता आपको क्या चाहिए। आपको स्पेसिफिकली लिखना पड़ेगा MTP set one cost and FM solution PDF, तभी बात समझ में आएगी, ऐसे बात समझ में नहीं आ पाती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पार्ट ए है पार्ट ए है cost and management accounting. Section दो सेक्शन में ये डिवाइडेड होता है। सेक्शन वन के अंदर एमसीक्यू, ट्रू फॉल्स और मैच द फॉलोइंग, देन चार में से तीन क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। सेक्शन वन की बात करें तो सेक्शन वन में क्वेश्चन नंबर वन एक सिंगल क्वेश्चन ही कवर्ड होता है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, part A, part B, part C. Part A में सिक्स एमसीक्यू, पार्ट बी में फोर मैच द फॉलोइंग और पार्ट सी में four true false. Part A, choose the correct answer from the given four alternative. Sir MCQ है, पहला MCQ, profit volume ratio establishes the relationship between. देखो प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो का फॉर्मूला हुआ करता है कंट्रीब्यूशन अपॉन में sales into hundred. Contribution and profit no, fixed cost and contribution no, profit and sales no, contribution and sale value sir yes, क्योंकि प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो का फॉर्मूला ही है कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स इनटू हंड्रेड, तो ऑफकोर्स ये कंट्रीब्यूशन और सेल्स के बीच में रिलेशन को इंडिकेट करते हैं। Second, a desire to achieve a particular goal with pursue of that goal is called motivation. Sir motivation की डेफिनेशन लिखी हुई है, a desire to achieve a particular goal with pursue of that goal is called motivation. Point number three, the scarce factors are also known as. Sir scarce factors को key factor, limiting factor, critical factor भी बोलते हैं। A will be your correct answer, key factor, key factor. Fourth, a budgeting process which demand each manager to justify his entire budget in detail from the beginning. Sir zero based budgeting में हर एक मैनेजर को जो भी वो खर्चे वगैरह दिखा रहा है जो वो जस्टिफाई करना पड़ता है। C will be your correct answer, zero based budgeting. Next, fifth, the sub variance of material usage variance known as material mix variance बिल्कुल होता है, is measured as. Sir material mix variance का फॉर्मूला होता है रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में एक्चुअल क्वांटिटी और मल्टीप्लाई में तो स्टैंडर्ड रेट होता ही है। Total standard cost minus total actual cost. Sir ये तो मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस का फॉर्मूला है। Standard cost of revise standard mix ठीक है, minus standard cost of actual mix बिल्कुल ठीक है सर। रिवाइज्ड स्टैंडर्ड क्वांटिटी का स्टैंडर्ड कॉस्ट ले रहे हो और यहां पे एक्चुअल क्वांटिटी का स्टैंडर्ड कॉस्ट ले रहे हो। फॉर्मूला ये होता है revise standard quantity minus actual quantity multiply by standard rate. B will be your correct answer. और सिक्स्थ और लास्ट जो एमसीक्यू है वह another name for the learning curve. Sir learning curve is also known as experience curve. A will be your correct answer, experience curve. तो ये छह एमसीक्यू बहुत इजी एमसीक्यू हैं जो कि पहले भी एग्जाम में ऑलमोस्ट आ चुके हैं और थोड़ा बहुत आपको प्रैक्टिकल थ्योरी नॉलेज होगी, आप इजीली इसको अटेम्प्ट कर सकते हो।
बी पार्ट की बात करें तो बी में आपको चार मैच द फॉलोइंग गिवन है। Match the statement in column one with the most appropriate statement in column two. Column one में लिखा हुआ है differential cost, opportunity cost, marginal cost और संक कॉस्ट। कॉलम टू में लिखा हुआ है division of total cost into fixed and variable. Sir marginal costing में हम डिवीजन करते हैं टोटल कॉस्ट का फिक्स्ड और वेरिएबल में, तो थर्ड को आप मैच कर सकते हो ए के साथ। बी है future cost. Sir differential cost जो होती है वो फ्यूचर कॉस्ट होती है, तो आप वन को मैच कर सकते हो बी के साथ। Cost can not be control. Sir sunk cost जो होती है वो पास्ट कॉस्ट होती है, उसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। फोर को आप मैच कर सकते हो सी के साथ। और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो होती है कैन बी कंट्रोल्ड, तो टू को आप मैच कर सकते हो डी के साथ। टू को आप मैच कर सकते हो डी के साथ। सी की तरफ बढ़े तो सर सी में चार ट्रू फॉल्स है। State whether the following statement are true और फॉल्स। हमें बताने हैं स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है। Standard cost are used for external reporting. Sir बिल्कुल नहीं, स्टैंडर्ड कॉस्ट जो है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग इंटरनल रिपोर्टिंग के लिए होता है। This is the false statement. A high PV ratio for a business indicates that a slight decrease in sales volume result in higher profit. Sir अगर सेल में डिक्रीज होगा तो प्रॉफिट बढ़ कैसे जाएगा, मतलब ही नहीं है। It is the false statement, it is the false statement. Zero base budgeting involve identification of decision unit. Sir बिल्कुल, क्योंकि जीरो बेस बजटिंग के अंदर हम ये देखते हैं कि हर एक मैनेजर क्या करे, अपना जो भी उन्होंने खर्चा वगैरह बताया उसको जस्टिफाई करे, तो हर एक डिसीजन यूनिट कौन कौन सी है जिनको उसके लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा सके वो आइडेंटिफाई करनी पड़ती है। This is the true. और learning curve is a cost reduction technique. Sir बिल्कुल नहीं, लर्निंग कर्व कोई कॉस्ट रिडक्शन की टेक्निक नहीं है। This is the false statement. तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन, बारह नंबर कितना, छह चार दस और चार चौदह, फोर्टीन मार्क्स के लिए। तो इस फोर्टीन मार्क्स को लेने के लिए आपको फोर्टीन मिनट्स भी नहीं लगने अगर मैं बात करूं तो, क्योंकि ये थ्योरी है। थ्योरी में सिंपल सी बात ये होती है, अपने को आता है तो ठीक है, नहीं आता तो नहीं आता। करना क्या है सर, पूरे पूरे स्टेटमेंट भी दोबारा नहीं लिखने होते। एमसीक्यू में एबीसीडी लिखना है, मैच द फॉलोइंग में मैच करना है कि ए को इसके साथ, बी को इसके साथ, और ट्रू फॉल्स लिखना है। तो चौदह मिनट से ज्यादा इन एनी केस नहीं लगते। इसके बाद आप जब सेक्शन टू की तरफ बढ़ते हो तो सेक्शन टू ने कहा answer any three questions from question number two, three, four and five. आपको दिए गए चार क्वेश्चन जिसमें से आपको अटेम्प्ट करने हैं तीन। मेरा सजेशन यही है क्वेश्चन नंबर टू, थ्री, फोर अटेम्प्ट करो जो कि प्रैक्टिकल होते हैं, ताकि पूरे में से पूरे नंबर आ सके। And each question carries twelve marks. और अगर आप ऐसा करते हो तो देखो जो क्वेश्चन नंबर वन है उसमें full out of full marks आ सकते हैं फोर्टीन आउट ऑफ फोर्टीन, क्योंकि सर सही है तो सही है, गलत है तो गलत है। अगर सही है तो फोर्टीन आउट ऑफ फोर्टीन आएंगे।
सेकंड थर्ड फोर्थ अटेम्प्ट करते हो सर प्रैक्टिकल में भी अगर सही है तो पूरे में से पूरे नंबर मिलेंगे, लेकिन क्वेश्चन नंबर फाइव अटेम्प्ट करोगे मतलब थ्योरी, थ्योरी में पूरे में से पूरे नंबर मिलना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। तो सजेशन मेरा यही है, अगर आपको प्रैक्टिकल आता है जो कि करके तो जाना ही है, तो टू थ्री फोर अटेम्प्ट करने की कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर टू को ध्यान से एनालाइज करें तो सर क्वेश्चन नंबर टू में दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए जो है वो है मार्जिनल कॉस्टिंग में से और पार्ट बी भी सर मार्जिनल कॉस्टिंग में से ही है। सेकंड क्वेश्चन का part A, the following data relates to a manufacturing company. Plant की कैपेसिटी है चार लाख यूनिट्स पर एनम की और प्रेजेंटली आप 40% यूटिलाइज कर रहे हो, इसका मतलब आप प्रेजेंटली एक लाख साठ हजार यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे हो, ठीक है। एक्चुअल फॉर द ईयर 2014, आपने 2014 में सेलिंग प्राइस रखा पचास रुपए पर यूनिट, ओके है। मटेरियल की कॉस्ट बीस रुपए पर यूनिट, ओके है। वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है 15 पर यूनिट और फिक्स्ड कॉस्ट आपकी 27 लाख की। यह है 2014 की बात। अब कहते हैं in order to improve capacity utilization the following proposal is considered. अब हम अपनी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन को थोड़ा इंप्रूव करना चाह रहे हैं, 40% से थोड़ा ज्यादा, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सेलिंग प्राइस को कम कर देना है 10% से। सर सेलिंग प्राइस जो 50 था, 10% से कम करने का मतलब अब 45 हो जाएगा। And spend additionally rupee three lakh in sale promotion. Sir 27 lakh रुपए की फिक्स्ड कॉस्ट थी, 3 लाख रुपए और लगा दोगे तो आपकी फिक्स्ड कॉस्ट होनी शुरू हो जाएगी 30 लाख की। क्वेश्चन आता है how many units should be produced and sold, कितने यूनिट बनाकर बेचें in order to increase profit by rupee eight lakh per year, ताकि हमारा जो प्रॉफिट है वो 8 लाख रुपए से बढ़ जाए। अब देखो इसका सॉल्यूशन मैंने इंस्टीट्यूट का देखा, इसका सॉल्यूशन मैंने इंस्टीट्यूट का देखा और काफी घुमा फिरा के सॉल्यूशन देने वाली बात है। नहीं तो सिंपल सी अगर मैं बात करूं, हमारा कॉन्सेप्ट सिंपल ये है sir, how many unit should be produced and sold, इसका मतलब आप सेल यूनिट जानना चाहते हो, तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको करवाऊं इजी वे में। तो सर क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट ए, क्वेश्चन क्या जानना चाहता है सर, क्वेश्चन जानना चाहता है सेल्स यूनिट्स। इंस्टीट्यूट ने अपने स्टडी मटेरियल में सेल यूनिट का फॉर्मूला दिया हुआ है, total fixed cost plus profits divided by contribution per unit. यही तो कहानी है। क्वेश्चन कहता है how many unit should be produced and sold, ताकि हम अपना प्रॉफिट 8 लाख से बढ़ा सके। सर फिक्स्ड कॉस्ट तो पता चल गई, 27 लाख पहले थी, 3 लाख बढ़ गई तो 30 लाख रुपए आपकी फिक्स्ड कॉस्ट हो गई। आपकी फिक्स्ड कॉस्ट कितनी होगी, 30 लाख रुपए प्लस प्रॉफिट। सर प्रॉफिट आपको 8 लाख रुपए से बढ़ाना है, तो पहले आपको यह पता होना चाहिए कि पहले अपना प्रॉफिट कितना हुआ करता था, पहले अपना प्रॉफिट कितना हुआ करता था। तो इसके लिए वर्किंग नोट बना लो, और वर्किंग नोट में आप सेल्स का फॉर्मूला यूज कर लो। सर वर्किंग नोट में अगर हम सेल्स यूनिट्स का फॉर्मूला अप्लाई करें तो वही fixed cost plus profit upon में कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। पहले की अगर मैं बात करूं, आप एक लाख साठ हजार यूनिट बनाकर बेच रहे थे, आप one lakh sixty thousand unit बनाकर बेच रहे थे, आपकी फिक्स्ड कॉस्ट थी 27 लाख की एज पर क्वेश्चन। मैं जानना चाह रहा हूं प्रॉफिट कमा कितना रहे थे। और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट की बात करें तो फॉर्मूला होता है selling price minus variable cost per unit. Selling price 50 था और वेरिएबल कॉस्ट की बात करें तो 20 और 15 35 रुपए था। तो सर आपको प्रॉफिट या लॉस जो भी होगा पता लग जाएगा। तो ये 3 लाख रुपए का लॉस आ गया, नेगेटिव आ गया, ये प्रॉफिट आ गया नेगेटिव 3 लाख रुपए। नेगेटिव 3 लाख आने का मतलब है ये लॉस था 3 लाख का। अगर पहले आपका 3 लाख का लॉस था और अब आप उसको 8 लाख रुपए से बढ़ाना चाहते हो तो सर जब 3 लाख नेगेटिव को 8 लाख रुपए से बढ़ाया जाता है तो वो होता है 5 लाख पॉजिटिव। मतलब क्वेश्चन कहना चाह रहा है मुझे 5 लाख रुपए का यहां पे प्रॉफिट चाहिए, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, दे देते हैं। कंट्रीब्यूशन पर यूनिट सर वही selling price minus variable cost per unit. अब आपको सेलिंग प्राइस कम कर देना है 10% से, तो सेलिंग प्राइस हो गया 45, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट में कोई चेंज नहीं था तो 20 और 15 35 रुपए आपका वेरिएबल कॉस्ट रहेगा अभी भी। तो सर ये आ गया आपका कितना आ गया, 35 लाख डिवाइड बाई 10, 3.5 लाख यूनिट। अब आप खुद कंपेयर करके देख लो कि सर ये आंसर इजी है एक्स मान के करना या फिर जो मैंने कराया वो इजी है। इंस्टीट्यूट ने अपने स्टडी मटेरियल में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे सॉल्व करे हुए हैं, क्या दिक्कत, आप भी कर सकते हो। तो बस यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि इंस्टीट्यूट ने टिपिकल तरीके से सॉल्व किए हैं, जिनको हम यहाँ पे इजी वे में डिस्कस कर लेंगे ताकि आपको चीजें समझ में आ जाएगी। क्योंकि इस तरीके के जो सॉल्यूशंस होते हैं एक्स वगैरह, सर जरूरत हो तो करना पड़ता है, बट जरूरत नहीं है तो इस तरीके के सॉल्यूशन समझना आपके लिए थोड़ा सा ट्रिकी पड़ता है, ट्रिकी रहता है। इसी तरीके से अगर बी पार्ट की मैं बात करूं तो सर बी पार्ट काफी इजी था यहाँ पे, क्योंकि पहला पार्ट 8 नंबर का है और बी पार्ट केवल 4 नंबर का ही है। The following information is available for the first and second quarter of the year for Pankaj limited. ये सेम क्वेश्चन आपको अपने नोट्स में भी देखने को मिल जाता है। क्वार्टर वन में जब आप 36,000 यूनिट्स बना रहे हो तो आपकी कॉस्ट 2,80,000 आ रही है, और यही जब आप क्वार्टर टू में 42,000 यूनिट्स बना रहे हो तो आपकी कॉस्ट 3,10,000 आ रही है। तो इसका मतलब चेंज इन कॉस्ट है 30,000 का और चेंज इन यूनिट्स आपका 6,000 का।
क्वेश्चन की छोटी सी demand, you are required to calculate the semi variable cost and calculate total fixed cost and variable cost per unit. तो सर सेमी वेरिएबल कॉस्ट तो ये है ही, इसमें तो कोई कैलकुलेट करने वाली बात नहीं है। चेंज इन कॉस्ट है तीस हजार, चेंज इन यूनिट है छह हजार, तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी पांच रुपए। देख लेते हैं, इंस्टीट्यूट ने भी ऐसे ही करा है। वेरिएबल कॉस्ट का फॉर्मूला होता है change in cost divide by change in units, पांच रुपए पर यूनिट आ गया। अब आपको फिक्स्ड कॉस्ट निकालनी है तो सर फिक्स्ड कॉस्ट क्या होती है? टोटल कॉस्ट में से वेरिएबल कॉस्ट हटा दो। इसमें से आप दोनों में से कोई भी ले सकते हो। मान लो ये थर्टी सिक्स थाउजेंड यूनिट ही लेते हो तो सर थर्टी सिक्स थाउजेंड यूनिट पे दो लाख अस्सी हजार आपकी टोटल कॉस्ट है। अगर वेरिएबल कॉस्ट आपकी पांच रुपए पर यूनिट है तो इसका मतलब thirty six thousand into five, one lakh eighty thousand तो वेरिएबल कॉस्ट है। अगर टू लाख एटी थाउजेंड में वन लाख एटी थाउजेंड आपकी वेरिएबल पार्ट है, एक लाख रुपए आपका फिक्स्ड कॉस्ट है। तो सिंपल दो अस्सी में thirty six thousand to five, एक अस्सी अगर वेरिएबल है तो एक लाख रुपए आपका फिक्स्ड कॉस्ट। आप चाहो तो यहाँ पे फोर्टी टू थाउजेंड यूनिट भी ले सकते हो। अगर आप यहाँ पे फोर्टी टू थाउजेंड यूनिट लोगे तो सर कॉस्ट लोगे तीन दस, तीन लाख दस हजार आपकी total cost, forty two thousand to five, दो लाख दस हजार आपकी वेरिएबल कॉस्ट है, तो फिक्स्ड कॉस्ट तो सेम ही आएगी एक लाख रुपए। आपकी मर्जी, आप दोनों में से कोई भी लेवल कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद अगर क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़े तो सर क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट ए है ओवरहेड वेरिएंसेस स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, और पार्ट बी भी है तो स्टैंडर्ड कॉस्टिंग ही, लेकिन मटेरियल वेरिएंसेस, छह छह नंबर दोनों की वेटेज है। कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का part A. The following information are provided to you for a month in respect of a workshop. Overhead का कॉस्ट वेरिएंस है फोर्टीन हंड्रेड नेगेटिव, ओवरहेड का वॉल्यूम वेरिएंस है वन थाउजेंड एडवर्स, बजटेड आवर्स है बारह सौ, बजटेड ओवरहेड है छह हजार और एक्चुअल रेट आपका आठ रुपए का। आपको ओवरहेड का एक्सपेंडिचर निकालना है, एक्चुअल ओवरहेड निकालना है और एक्चुअल आवर्स निकालने हैं। इसका सॉल्यूशन भी अगर मैं बात करूं तो इंस्टीट्यूट ने थोड़ा सा घुमा फिरा के ही दिया है, थोड़ा सा घुमा फिरा के ही दिया है, लेकिन मैं इसका सॉल्यूशन अगर आपको इजी वे में कराऊं जैसा कि हम अपनी क्लासेस में सॉल्व किया करते हैं, तो सर इसके लिए तो आप सिंपल एक स्टेटमेंट बनाया करते हो, एक बजटेड आवर्स लिखते हो, बजटेड रेट पर आवर हम लिखा करते हैं और बजटेड ओवरहेड लिखा करते हैं। सिमिलरली हम एक्चुअल आवर्स लिखते हैं, एक्चुअल रेट लिखते हैं और एक्चुअल ओवरहेड लिखते हैं, और देन हम लिखते हैं स्टैंडर्ड आवर्स, रेट बजटेड ही अप्लाई होता है इस पे, तो ये आपका अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड आ जाया करता है।
अब क्वेश्चन ने यहां पे कहा कि बजटेड आवर 1200 और बजटेड ओवरहेड 6000 है, तो जब आप यहाँ पे बजटेड आवर 1200 और बजटेड ओवरहेड 6000 लिखते हो तो यहाँ पे आपको पांच रुपए पर आवर का रेट मिल जाता है। देन क्वेश्चन का एक्चुअल रेट आठ रुपए है, तो एक्चुअल रेट यहाँ पे हम लिख पाते हैं। देन क्वेश्चन ने कहा कि ओवरहेड का वॉल्यूम वेरिएंस 1000 एडवर्स है, और ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस का फॉर्मूला याद करो जरा। ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस का फॉर्मूला होता है अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड माइनस में बजटेड ओवरहेड। सर जब हमें पता है कि वॉल्यूम वेरिएंस माइनस में 1000 है और अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड मुझे नहीं पता कितने हैं, लेकिन मुझे बजटेड ओवरहेड पता है क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली 6000 है, तो इसका मतलब मुझे पता चल गया कि अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड मेरे 5000 है। अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड जैसे ही आपको पता चला कि सर ये 5000 है, ये पांच रुपए का रेट ही तो यहां पे कॉपी होता है, तो 5000 डिवाइड बाय 5 करके आप ये 1000 घंटे निकाल पाते। इसी तरीके से आपके पास क्वेश्चन में ओवरहेड का कॉस्ट वेरिएंस गिवन है। सर ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस का फॉर्मूला होता है अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड माइनस में actual overhead. Overhead cost variance का फॉर्मूला होता है अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड माइनस में actual overhead. Cost variance given था आपके पास 1400, वो भी माइनस का। अब्सॉर्ब्ड ओवरहेड आपने अभी अभी 5000 कैलकुलेट किया और आप एक्चुअल ओवरहेड निकालना चाह रहे थे, तो सर यहां से आपको एक्चुअल ओवरहेड पता चल गया आपका 6400। जैसे ही आपको एक्चुअल ओवरहेड 6400 पता चला तो 8 से डिवाइड करके 800 घंटे। क्वेश्चन की डिमांड है ओवरहेड का एक्सपेंडिचर वेरिएंस बताओ। सर ओवरहेड एक्सपेंडिचर वेरिएंस का फॉर्मूला जरा याद करना क्या होता है। ओवरहेड एक्सपेंडिचर वेरिएंस का फॉर्मूला होता है बजटेड ओवरहेड माइनस में एक्चुअल ओवरहेड। बजटेड ओवरहेड तो क्वेश्चन नहीं बताए हुए थे 6000, एक्चुअल ओवरहेड हमने कैलकुलेट कर लिए थे 6400, तो ये 400 रुपए एडवर्स आ गया था। इसके बाद सेकंड रिक्वायरमेंट एक्चुअल ओवरहेड की थी, तो सर एक्चुअल ओवरहेड पता चल तो गए 6400 है, और एक्चुअल आवर्स की बात करें तो सर पता चल गए 800 है। This is the easiest way of solving the question. No doubt आपको अगर ये समझ में आता आप ऐसे करो, आप ऐसे करो, बट मैं ये कहूंगा कि अगर आपके पास इजी वे है सॉल्व करने का, आप इजीएस्ट वे में कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर 3 में पार्ट बी में मटेरियल वेरिएंसेस अटैच कर दिया। कहते हैं Gemini Chemicals Limited provide the following information from its records. Material है दो तरीके की, ए और बी, 8 और 4 क्वांटिटी, टोटल इनपुट हो गया 12, रेट बता दिया। एक्चुअल में अप्रैल 2017 में कंपनी ने 1000 केजी जेमको प्रोड्यूस किया, एक्चुअल में कंजम्पशन किया ए और बी का टोटल दे दिया और रेट दे दिए। क्वेश्चन की बहुत छोटी सी डिमांड है, कॉस्ट और प्राइस वेरिएंस निकाल के देना है, बस दो ही वेरिएंस निकाल के देने। तो सर अगर आपको कॉस्ट वगैरह चाहिए तो आप यहाँ पे स्टैंडर्ड क्वांटिटी निकाल लो, सिंपली आप क्या कहोगे, अगर 8 है एक के लिए तो 1000 के लिए इट शुड बी 800, आठ, 8 है तो यहां पे मैं एक बात क्लियर कर दूं, इस क्वेश्चन में मिस्टेक है। क्वेश्चन में मिस्टेक ये है कि क्वेश्चन ने ये बताया नहीं कि ये जो 8 और 4 क्वांटिटी है वो कितने आउटपुट के लिए है, बट इन्होंने सॉल्व करते वक्त स्टैंडर्ड आउटपुट बताया 10 केजी लिए, इन्होंने स्टैंडर्ड आउटपुट अपने आप ही 10 केजी अज्यूम करा है। इसका मतलब क्वेश्चन में प्रिंटिंग मिस्टेक है कि ये जो क्वांटिटी आपके पास गिवन है ये 10 केजी आउटपुट के लिए गिवन है। तो सिंपली हम कहेंगे 8 है 10 के लिए तो 1000 के लिए 800, 4 है 10 के लिए तो 1000 के लिए इट शुड बी 400। तो 800 इंटू छह फोर्टी एट हंड्रेड, चार सौ इंटू चार सोलह सौ, अकॉर्डिंगली ये कॉस्ट हो गई 6400 की। एक्चुअल में बात करूं तो seven sixty into seven five three two zero and five hundred into five twenty five hundred, total हो गया सर ये 7820। क्वेश्चन की बड़ी सिंपल सी पहली डिमांड है cost variance sir 6400 minus 7820, standard cost minus actual cost 1420 आपका एडवर्स आ जाएगा। इस सब कैलकुलेशन बहुत लंबी चौड़ी कर रखी है। 1420 आपका, इतनी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन की जरूरत है नहीं, आप सिंपली स्टेटमेंट बनाओ स्टैंडर्ड का और ये क्वांटिटी लिखो, एक्चुअल लिखो और कैलकुलेशन कर दो। 6400 माइनस अठहत्तर सौ बीस आपको आपका आंसर मिल गया ना, 1420, 1420। प्राइस वेरिएंस के लिए अगर मैं बात करूं तो 6 माइनस सेवन इंटू सेवन सिक्सटी, तो सर 760 एडवर्स आएगा, 760 एडवर्स आएगा और 4 माइनस फाइव इंटू फाइव हंड्रेड सर पांच सौ एडवर्स आएगा, 500 एडवर्स आएगा, दोनों का टोटल दिखा दो 1260 एडवर्स आएगा। तो इतनी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन क्या कर दी इन्होंने, जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है। ये स्टैंडर्ड क्वांटिटी वगैरह सब कैलकुलेट करके दिखा रहे हैं, इससे अच्छा है वर्किंग नोट बनाओ ना एक डेटा फॉर मटेरियल वेरिएंसेस का, उसमें सब कुछ आ जाएगा। अब ये आरएसक्यू वगैरह तक कैलकुलेट करके दे रहे हैं, सर क्यों दे रहे हो? मुझे कॉस्ट और प्राइस वेरिएंस ही तो निकालना है, मुझे कौन सा कोई मिक्स यील्ड वेरिएंस निकाल के देना है, मुझे यहाँ पे कोई मिक्स यील्ड वेरिएंस थोड़ी ना निकाल के देना है जो आप रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी वगैरह सब कुछ कैलकुलेट करके दे रहे हो। इररेलेवेंट कैलकुलेशन है, एग्जाम में टाइम वेस्टेज होगा। जितना पूछा गया है उसके हिसाब से ही अपना सॉल्यूशन आप प्रेजेंट करने की कोशिश करना। Next question, question number 4। Question number 4 को अगर ध्यान से देखा जाए तो ये जो क्वेश्चन नंबर 4 का पार्ट ए है ये है बजट एंड बजटरी कंट्रोल में से, और पार्ट बी जो आपको दिया गया वो दिया गया ट्रांसफर प्राइसिंग में से। Question number 4 A, from the following data prepare a production budget for ABC company limited for the 6 month period ending on 30th June 2023 and stock for the budget period units में आपके पास गिवन है। तीन तरीके के प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट ए, बी और सी, एज ऑन 1 जनवरी 2017 और एज ऑन 30th जून 2017। तो सर जो 1 जनवरी है वो ओपनिंग रहेगा आपके लिए और जो 30 जून है वो आपके लिए क्लोजिंग रहेगा।
अदर रेलिवेंट डेटा की बात करें तो प्रोडक्ट है तीन तरीके के, ए बी सी, और नॉर्मल लॉस जो है वो होगा प्रोडक्शन में 4%, 2% और 5%, और requirement to fulfil sales programme unit, मतलब सेल यूनिट आपके पास गिवन है 60,000, 50,000 और 80,000। तो सर प्रोडक्शन बजट का तो सिंपल सा फॉर्मेट होता है, sale plus closing minus opening plus जो भी नॉर्मल लॉस है वो। तो आप सबसे पहले तो इसका सॉल्यूशन तो है ही, इंस्टीट्यूट ने इश्यू करा हुआ है, वहीं से देख लेते हैं। सबसे पहले आप सेल्स कंसीडर करोगे 60,000, 50,000 और 80,000, 60,000, 50,000 और 80,000। इसमें ऐड करोगे क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक है 10,000, 8,000, 17,500। इसका एडिशन करेंगे तो हमें टोटल रिक्वायरमेंट पता चल जाएगी। इसमें से माइनस करेंगे opening stock that is 6,000, 9,000, 12,000, तो हमें हमारा नेट प्रोडक्शन पता चल जाएगा, नेट प्रोडक्शन पता चल जाएगा। इसके बाद ऐड किया जाता है इसके अंदर normal loss. Sir normal loss A में 4% है, इसका मतलब यह है कि ये 64,000 है, दैट विल इंडिकेट 96%। तो 64,000 96% होगा तो 100% will be, uh, 66667। सिमिलरली अगर बी में 2% का लॉस है तो that 49,000 indicate 98%, it will be 50,000 in total. And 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 5%, 5% sir 85,500 अगर 95% है तो total will be 90,000, total will be 90,000। तो बस इतना सही तो क्वेश्चन था ये सर। और इसकी वेटेज क्या दे रहा है इंस्टीट्यूट आपको? सर वेटेज दे रहा है 6 नंबर की। अच्छा है, 6 नंबर में कोई बुरा क्वेश्चन नहीं है, 6 मिनट में हो जाएगा, आप कर लोगे। इसके बाद अगर 4B की तरफ बढ़े तो सर 4B दिया गया ट्रांसफर प्राइसिंग में से, और ये क्वेश्चन आप करके जाते हो, मतलब मैंने तो ये क्वेश्चन आपके स्टडी मटेरियल में भी देखा, एग्जाम में भी आया हुआ है, हर बार एमटीपी एमक्यूपी में भी डाल देते हैं। Question number 4B, XYZ limited which has a system of assessment of divisional performance on the basis of residual income has two division alpha and beta. एक कंपनी XYZ लिमिटेड, दो डिवीजन है अल्फा और beta. Alpha has annual capacity to manufacture 15 lakh units of a special component that it sells to outside customers but has idle capacity. 15 lakh unit बनाने की कैपेसिटी है, बाहर मार्केट में माल बेच रहे हैं, फिर भी आइडल कैपेसिटी बची हुई है। The budgeted residual income of beta is 1 crore 20 lakh and alpha 1 crore. Beta ने टारगेट सेट करा हुआ है कि मुझे रेजिडुअल इनकम चाहिए 1 करोड़ 20 लाख, अल्फा कहती है 1 करोड़ रुपए चाहिए, ठीक है।
Other relevant details extracted from the budget for the current year are as follows. Alpha का डेटा गिवन है, अल्फा जो है वो सेल कर रहा है आउटसाइड कस्टमर्स को 12 lakh unit at the rate of rupee 180 per unit. तो सर सेल कर रहे हो आप आउटसाइडर्स को 12 लाख यूनिट 180 रुपए के हिसाब से, जिसके लिए वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट 160 आती है, फिक्स्ड कॉस्ट आती है 80 लाख रुपए की, कैपिटल इंप्लॉयड लगा रखी है आपने कैपिटल 7.5 करोड़ की, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट 12% आपका, ठीक है। Beta has received a special order for which it requires component similar to the one made by Alpha. अब बीटा को एक ऑर्डर रिसीव हुआ और उसके लिए उनको एक कंपोनेंट की जरूरत है, और वैसा ही कंपोनेंट कौन बनाता है? Alpha division. Fully aware of the idle capacity of Alpha, Beta has asked Alpha to quote for manufacture and supply of 3 lakh unit of the component with a slight modification during final processing. और इसके लिए उनको 3 लाख यूनिट कंपोनेंट की जरूरत है, और हमने ऊपर देखा 15 लाख की इनकी कैपेसिटी थी, जिसमें से 12 लाख यूनिट ये बाहर बेच रहे हैं, मतलब अल्फा की आइडल कैपेसिटी भी 3 लाख यूनिट की है। Alpha and Beta agreed that this will involve an extra variable cost to Alpha amounting to 5 रुपए पर यूनिट। लेकिन कहते हैं 5 रुपए पर यूनिट की एक्स्ट्रा वेरिएबल कॉस्ट आएगी इस मॉडिफिकेशन के लिए, जो मॉडिफिकेशन की जरूरत है। तो इसका मतलब यह है कि जब अल्फा बीटा के लिए कंपोनेंट बनाएगी तो 160 के साथ साथ ये 5 रुपए 165 रुपए की वेरिएबल कॉस्ट आएगी, ठीक है। Calculate the transfer price which Alpha should quote to Beta to achieve its budgeted residual income. Sir जो बजट है अल्फा का, अल्फा अल्फा कितना रेट कोट करे बीटा को कि अल्फा का जो बजटेड रेजिडुअल इनकम का टारगेट है कितना है, 1 करोड़ रुपए का, वो वो अचीव कर ले, ठीक है। तो आप सबसे पहले तो ये चेक कर लो कि ये जो 12 लाख यूनिट है बाहर बेच रहे हो, इसको बेचकर आप क्या कमा पा रहे हो। तो सर 12 लाख इंटू 180, सॉल्यूशन तो है ही अपने पास, 12 लाख इंटू 180, सीधा सीधा कंट्रीब्यूशन डाल दिए, सीधा सीधा कंट्रीब्यूशन डाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो सिंपल सी बात है, इन्होंने क्या कैलकुलेशन करी है दिखाता हूं मैं आपको, या मैं कहूं तो 12 लाख इंटू 180 और 160 रुपए वेरिएबल कॉस्ट थी, तो 20 रुपए का कंट्रीब्यूशन कमा रहे थे। तो सर 12 लाख इंटू 20, 12 लाख इंटू 20, 2 करोड़ 40 लाख रुपए का कंट्रीब्यूशन आप कमा रहे थे फिलहाल के लिए। और अपने को टोटल कंट्रीब्यूशन कितना चाहिए था? टोटल कंट्रीब्यूशन क्या होता है? फिक्स्ड कॉस्ट प्लस प्रॉफिट। तो सर सिंपल सी बात यह है कि फिक्स्ड कॉस्ट आपकी आ रही थी 80 लाख की, कॉस्ट ऑफ कैपिटल आ रही थी 7.5 करोड़ का 12%, 7 करोड़ 50 लाख का 12%, सर 90 लाख रुपए।
और एक करोड़ रुपए अपने को प्रॉफिट चाहिए, दैट इज रेजिडुअल इनकम की जरूरत है। तो अपने को कंट्रीब्यूशन चाहिए था दो करोड़ सत्तर लाख, जिसमें से दो करोड़ चालीस लाख रुपए तो आप एग्जिस्टिंग कस्टमर से कमा लोगे, मतलब तीस लाख रुपए का कंट्रीब्यूशन मुझे कमाना है बीटा से। अब मैं बीटा को क्या बोलूंगा, मैं बीटा को कहूंगा भाई देख एक सौ साठ रुपए तो मेरी वेरिएबल कॉस्ट पहले आती थी, पांच रुपए तेरे लिए एडिशनल, तो एक सौ पैंसठ रुपए तो मेरी वेरिएबल कॉस्ट ही आ गई। अब मुझे चाहिए तीस लाख रुपए का प्रॉफिट भी अपने टारगेट को अचीव करने के लिए, और मैं आपको यूनिट कितनी दे रहा हूं, तीन लाख, मतलब हर यूनिट से दस रुपए और चाहिए मुझे, तो इसका मतलब एक सौ पचहत्तर रुपए का आप प्राइस कोट कर दो, सिंपल सी बात। तो अगर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है तो ये क्वेश्चंस काफी इजी हैं, कुछ भी नहीं है इनमें। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हो तो सर क्वेश्चन नंबर फाइव जैसा कि हमें पता है थियोरी क्वेश्चन होता है। मैं तो सजेस्ट यही करता हूं जब अपने पास ऑप्शन ही है टू थ्री फोर फाइव में से तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं तो सर टू थ्री फोर करो ना, फिफ्थ क्वेश्चन अटेम्प्ट करना ही क्यों है। Question number five, write short note on any three of the following. Point number A कहता है की फैक्टर पे लिखो, चार में से तीन पे लिखना है, चार चार नंबर इनकी वेटेज है। Steps involved in zero base budgeting, state the general principle of standard costing और प्रॉफिट वेरिएंस, इन पे आपको चार चार नंबर के लिए मैटर लिखना है। इंस्टीट्यूट ने काफी सारा मैटर आपको दे दिया है चार चार नंबर के लिए, आप एक बार इसको जस्ट रीड भी कर लोगे, बात बन जाएगी। तो ये तो था आपका part A cost and management accounting 50 marks के लिए, जिसके लिए मैं यही कहूंगा क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, टू थ्री फोर अटेम्प्ट करो, फिफ्थ को स्किप कर दो, सिंपल सी बात है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए बीच में ही, और हम बढ़ते हैं पार्ट बी फाइनेंशियल मैनेजमेंट की तरफ, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। सेक्शन वन और सेक्शन टू चले गए आपके part A cost and management accounting में, तो पार्ट बी फाइनेंशियल मैनेजमेंट में सेक्शन थ्री से आपका स्टार्ट हो रहा है। सर सेक्शन थ्री जैसा कि मैंने आपको पहले भी दिखाया कि इसमें भी पांच क्वेश्चन है, question number six seven eight nine ten. Question number six is compulsory, then seven eight nine ten में से अपने को तीन अटेम्प्ट करने हैं। तो अगर हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें जिसमें तीन वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन है, MCQ, match the following, true false. छह नंबर का एमसीक्यू, छह नंबर का एमसीक्यू, चार नंबर का मैच द फॉलोइंग और सिमिलरली चार नंबर का ट्रू फॉल्स। तो 14 मार्क्स का ये क्वेश्चन आपके लिए।
Answer the following questions. Part A, part A, choose the correct answer from the given four alternatives. Point number 1, in a balance sheet equity and fixed assets are expressed in terms of them. Market value, cost, book value या फिर replacement value. Sir balance sheet में आप खुद ही बताओ कि इक्विटी की जो वैल्यू होती है, फिक्स्ड एसेट की वैल्यू जो होती है, वो कौन सी वैल्यू पे शो की जाती है? सर बैलेंस शीट में जो वैल्यूज होती है उन्हीं को तो बुक वैल्यू बोला जाता है। C will be your correct answer. C will be your correct answer. Point number 2, the measure of leverage is, sir measure of leverage, जब हम लेवरेज चैप्टर पढ़ते हैं तो उसमें आप मेजर ऑफ लेवरेज कह सकते हो टोटल एसेट अपॉन में इक्विटी जो होता है, that indicates the leverage. Point number 3, if the RBI intends to reduce the supply of money, मतलब मार्केट में हम चाहते हैं पैसा कम सप्लाई हो as part of an anti inflation policy, क्योंकि मार्केट में इन्फ्लेशन होगा तो हम उसको रोकना चाहते हैं, तो it might lower bank rate. Sir bank rate कम हो जाएगा तो, तो मार्केट में पैसा ज्यादा जाएगा, गड़बड़ हो जाएगी। Increase cash reserve ratio, sir yes, company वो कंपनी क्या आरबीआई क्या करती है, सीआरआर का रेट बढ़ा देती है, मतलब बैंकों को बोल देती है आपको अपने पास कैश रिजर्व में ज्यादा रखना पड़ेगा। अकॉर्डिंगली उससे क्या होगा, पैसा ब्लॉक ज्यादा हो जाएगा और मार्केट में मनी सप्लाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अकॉर्डिंगली इन्फ्लेशन को रोका जा सकता है। Point number four, point number four, purchase of machinery by issue of shares should be blank from cash flow statement. कहते हैं अगर आपने परचेज ऑफ मशीनरी खरीदी हो और उसके लिए शेयर इश्यू की हो तो sir plant and machinery account debit to shares हो जाएगा, तो इसमें कैश तो इंपैक्ट हुआ ही नहीं, तो in included excluded included value zero sir लेना ही नहीं है ना। बी कैश फ्लो स्टेटमेंट में तो आएगा ही वो नहीं, वो ट्रांजेक्शन जो कि कैश को इंपैक्ट ही नहीं करेगा। B will be your correct answer. Point number 5, in mutually exclusive projects, project which is selected for comparison with others must have higher NPV. बिल्कुल ठीक बात है सर, जिसका एनपीवी ज्यादा होता है वही तो प्रोजेक्ट आप सिलेक्ट करके चलते हो। और पॉइंट नंबर 6 कहता है dividend pay out ratio is equal to, sir formula होता है डिविडेंड पर शेयर अपॉन में earning per share into 100, dividend per share divided by earning per share. B will be your correct answer. तो ये 6 एमसीक्यू इजी गिवन है। इसके बाद बी पार्ट की तरफ अगर आप बढ़ते हो तो match the statement in column 1 with appropriate statement in column 2। Match the statement, match करने आपने कॉलम 1 एंड कॉलम 2।
कॉलम वन में लिखा हुआ है common size analysis, earning upon में stock price, degree of operating leverage और एमएम मॉडल। कॉलम टू में सबसे पहले है earning yield. Sir earning yield का फॉर्मूला होता है earning per share divide by market price per share. Second को आप मैच कर सकते हो ए के साथ। बी में लिखा हुआ है a technique uses in comparative analysis of financial statement. Sir comparative analysis of financial statement की टेक्निक होती है कॉमन साइज एनालिसिस। वन को आप मैच कर सकते हो बी के साथ। Explains irrelevance of dividend policy. Sir MM model जो है वो कहता है डिविडेंड पॉलिसी जो है वो इररेलेवेंट है, वैल्यू ऑफ द बिजनेस उससे इंपैक्ट नहीं होती। फोर को आप मैच कर सकते हो सी के साथ। बचा डी कंट्रीब्यूशन अपॉन में EBIT. Sir this is the formula of operating leverage. Three को आप मैच कर सकते हो डी के साथ, थ्री को आप मैच कर सकते हो डी के साथ। ला नेक्स्ट सी क्वेश्चन नंबर सिक्स का last part C part, state whether the following statement are true और फॉल्स बताना आपको। चार स्टेटमेंट है, एक एक नंबर की इनकी वेटेज है। पॉइंट नंबर वन, एक गोल और objective is a necessary first step for effective financial statements management. Sir बिल्कुल ठीक है, देखो फाइनेंशियल मैनेजमेंट अगर आपको करना है तो गोल और ऑब्जेक्टिव तो होने ही चाहिए। It is the true statement. Second, an aggressive working capital policy would have low liquidity, higher risk, higher profitability potential. Sir बिल्कुल एग्रेसिव वर्किंग कैपिटल में लिक्विडिटी कम होती है तो रिस्क ज्यादा होती है, जहां रिस्क ज्यादा है वहां पे प्रॉफिटेबिलिटी भी ज्यादा होने के चांसेस रहते हैं। This is also the true statement. Next third, if a company has no fixed cost. Sir अगर फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होगी, जीरो होगी, तो कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी सेम आएगा, तो डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज निकालोगे तो it will be equal to one. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Fourth, according to net operating income approach to valuation, the total value of the firm is affected by changes in its capital structure. Sir नहीं, this is the false, क्योंकि नेट ऑपरेटिंग इनकम में तो ईबीआईटी अपॉन में केओ फॉर्मूला होता है, तो भले ही डेट कितना भी क्यों ना हो, इक्विटी कितना भी क्यों ना हो, उसकी वैल्यू पे कोई फर्क नहीं आता ड्यू टू कैपिटल स्ट्रक्चर। तो फॉल्स स्टेटमेंट है। तो इस तरीके से ये 14 मार्क्स के लिए इजीली आपको 10 मिनट भी नहीं लगेंगे मैं कहूं तो, क्योंकि इसमें आपको वन टू, इसमें आपको एबीसीडी लिखने होते हैं, इसमें भी आपको यही लिखने होते हैं कि वन को किसके साथ मैच कर रहे हो, इसमें आपको ट्रू फॉल्स लिखने होते हैं, इसमें आपको ट्रू फॉल्स लिखने होते हैं।
Next question, question number 7 का पार्ट ए जो है that is from ratio analysis. From the following balance sheet and additional information you are required to calculate return on total resources. Return on total resources का फॉर्मूला होता है, यहां पे रिटर्न का मतलब होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और टोटल रिसोर्सेज का मतलब होता है total fixed assets. Return on capital employed formula होता है ईबीआईटी अपॉन में कैपिटल एम्प्लॉयड, परसेंटेज में तो होता है तो मल्टीप्लाई 100 तो हम करते ही करते हैं। और return on share holders fund, तो return on share holder fund जो अवेलेबल होता है वो भी होता है sir profit after tax divided by share holders fund multiply by 100। Data क्या है अपने पास सर, शेयर कैपिटल 8 लाख रुपए, रिजर्व है 2 लाख, 8% डिबेंचर है तो 2 लाख का 8% 16,000 रुपए आप इंटरेस्ट पे कर रहे होंगे। क्रेडिटर्स है 160 के, इधर फिक्स्ड एसेट 10 लाख का, करंट एसेट 360, टोटल एसेट आपके पास 13,60,000 है। ये है net operating profit before tax. Sir before tax मतलब ये आपके पास प्रॉफिट बिफोर टैक्स गिवन है 2,80,000 रुपए का, टैक्स का रेट 50% है, डिविडेंड आपने डिक्लेयर किया है 1,20,000 रुपए का। आपको अगर सबसे पहले रिटर्न ऑन टोटल रिसोर्सेज निकालना है तो सर प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 2,80,000, इसमें से टैक्स हटा दोगे 50% तो 1,40,000 रुपए आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ जाएगा। इसका सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट ने दिया है, देख लेते हैं, 1,40,000 आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ जाएगा डिवाइडेड बाय टोटल एसेट, तो सर बैलेंस शीट से उठा लो 13,60,000, परसेंटेज में कन्वर्ट किया 10.29% आ जाएगा। सेकंड रिक्वायरमेंट पे अगर जाते हैं तो return on capital employed that is EBIT, sir profit before tax पे हो आप 2,80,000, अगर आप इसमें एड बैक कर लोगे इंटरेस्ट तो आप profit before interest and tax पे पहुंच जाओगे, और इंटरेस्ट है 2 लाख का 8% 16,000, तो 280 में 16,000 ऐड कर लो 296 हो जाएगा, divided by capital employed. Sir capital employed होता है डेट प्लस इक्विटी, इसका मतलब इसमें 8 लाख रुपए ये भी आएगा, 2 लाख रुपए ये भी आएगा, 2 लाख ये भी आएगा, इसका मतलब 12 लाख रुपए divide by 12 lakh into 100, 24.7% will be your return on capital employed. और थर्ड रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन में return on share holders fund, तो सर यहाँ पे प्रेफरेंस डिविडेंड तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल तो है नहीं, तो 2,80,000 में से 50% 1,40,000 आपका रिटर्न होगा, divide by share holder fund के अंदर शेयर कैपिटल 8 लाख आएगा, रिजर्व 2 लाख आएगा, बस divide by 10 lakh into 100, 14% will be your return on share holder fund. एक इजी क्वेश्चन, कितनी वेटेज के लिए सर? इसकी वेटेज है यहां पे 6 नंबर के आसपास होनी चाहिए, 4 नंबर ही है, 4 नंबर की इसकी वेटेज है, 4 मार्क्स की इसकी वेटेज रखी गई। और इस क्वेश्चन नंबर 7 के साथ बी पार्ट में आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट का एक क्वेश्चन अटैच कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर 7 का जो बी पार्ट है इसमें आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट का एक क्वेश्चन अटैच कर दिया गया, देखते हैं क्या है।
ABC limited companies comparative balance sheet for 2023 and the company's income statement for the year are as follows. ABC limited की कंपैरेटिव बैलेंस शीट आपके पास गिवन है 31 मार्च 2023 और 22। तो इस तरीके से अपने को देखना है क्या चेंज है, लेफ्ट राइट टू लेफ्ट देखना है। सोर्सेज ऑफ फंड में share holder fund, share capital 140 140, मतलब ये आपने कोई इक्विटी शेयर कैपिटल वगैरह इश्यू शायद नहीं किया होगा। रिटेन्ड अर्निंग जो था वो आपका 92 से 110 हो गया, इसका मतलब आपने जो भी प्रॉफिट्स वगैरह कमाए होंगे उसमें से कुछ रिटेन्ड अर्निंग वगैरह रख लिया होगा, कुछ डिविडेंड आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया होगा। इसके बाद आपका बोनस पेबल है, लोन फंड में बोनस पेबल है 40 से 135 रुपए का। चलो देखते हैं क्या कहानी है। ये बोनस पेबल्स है तो 40 से 135 हो गया। तो सर 40 से 135 होने का मतलब ये है कि 95 का यहाँ पे, लेकिन बोनस कैसे हो सकता है, ये है ना गलत लिखा हुआ है, ध्यान देना, ये बॉन्ड्स पेबल है। लोन फंड में बोनस नहीं हो सकता, लोन में ये बॉन्ड्स पेबल होगा। तो आपने 95 का बॉन्ड इश्यू किया होगा, 95 का बॉन्ड इश्यू किया होगा। अगर साथ ही साथ मैं आपको चीजें दिखाता चलूं थोड़ा बहुत तो देख लेते हैं। बॉन्ड्स जो होते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है, तो 40 से 135 होने का मतलब आपने बॉन्ड इश्यू किए होंगे। सॉल्यूशन तो है ही अपने पास, देख लेते हैं। सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट है, फाइनेंसिंग एक्टिविटी कहां शुरू हो गई? फाइनेंसिंग एक्टिविटी हमारी यहां पे शुरू हो गई थी, तो बॉन्ड्स पेबल ही है ये, नो डाउट। तो इश्यू ऑफ बॉन्ड्स है ये 95 का, ये वाला पार्ट पॉजिटिव में आ जाएगा। इसके अलावा एप्लीकेशन ऑफ फंड में देखें तो प्लांट एंड इक्विपमेंट 309 से 430 सर देखेंगे, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी देखेंगे क्योंकि नॉर्मली इनके एडजस्टमेंट नीचे गिवन होते हैं। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट आपका 75 से 60 होने का मतलब है आपने 15, ये क्या किस में चल रहा है फिगर्स, करोड़ में चल रही है, तो आपने 15 करोड़ का इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं सेल किया होगा, 15 करोड़ का इन्वेस्टमेंट आपने सेल किया होगा। तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आप देख सकते हो, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी आपकी यहां पे स्टार्ट हो रही है और सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट आप यहां पे देख लो, sale of investment decrease in long term investment मतलब सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट ये 15 करोड़ का, ये वाली फिगर है जिससे आपके पास पैसा आया तो पॉजिटिव में देखने को मिल रहा है। करंट एसेट्स में अगर मैं बात करूं, इंक्रीज और डिक्रीज ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है, तो इन्वेंट्री में आपका इंक्रीज हो गया 160 से 205 का। सर इन्वेंट्री इंक्रीज आपका माइनस हो जाएगा 160 से 205 मतलब 45 का। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज देख लेते हैं, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज ये रही सर, और इसमें इंक्रीज इन इन्वेंट्री देख लो, इंक्रीज इन्वेंट्री 45 का लेस हो जाएगा आपका। इसके बाद अकाउंट रिसीवेबल आपका 270 से 180 हो गया, मतलब आपको 90 का कलेक्शन हो गया होगा, कलेक्शन मतलब पैसा आया होगा आपके पास, तो decrease in account receivable plus में डाल दो, decrease in account receivable plus में डाल दो 90 का, पॉजिटिव में आ जाएगा।
ये हो गया। इसके अलावा प्रीपेड एक्सपेंस आपका 20 से 17 हो गया, सर अगेन प्लस में आ जाएगा 3, अगेन प्लस में आ जाएगा 3, डिक्रीज इन प्रीपेड एक्सपेंसेस। इसके बाद कैश तो हम लास्ट में लेते ही हैं, ओपनिंग प्लस जो भी चेंज होगा अकॉर्डिंगली क्लोजिंग पे पहुंच जाएंगे। करंट लाइबिलिटीज एंड प्रोविजंस में बात करें तो आपका अकाउंट्स पेबल 310 से 230 हो गया, पेमेंट किया होगा आपने 80 का, 80 का पेमेंट किया होगा, नेगेटिव में दिखा दो, decrease in accounts payable. And similarly जो एक्रूड लाइबिलिटीज है वो आपकी 60 से 70 हो गई, बढ़ गई सर, बढ़ गई तो प्लस में डाल लो 10 का, increase in accrued liability. Similarly deferred income tax का प्रोविजन 8 से 15 हो गया, सर अगेन बढ़ गया, बढ़ गया तो फिर से आप प्लस में डाल लो 7 का, increase in deferred income tax. इसके बाद और आगे चले, sale, cost of goods sold, normal transaction है, gross margin, operating expense, net operating income सब नॉर्मल आइटम है। नॉन ऑपरेटिंग में loss on sale of equipment है 4 का, तो सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में हम ऐड कर लिया करते हैं loss on sale of equipment, add back कर लो 4 का, loss on sale of equipment in operating activity. इसके अलावा इनकम टैक्स ठीक है, income before tax, income tax minus किया, नेट इनकम है 66 का, तो टॉप पे तो आप नेट प्रॉफिट ही लेते हो तो नेट इनकम आ जाएगी आपकी 66 की, नेट इनकम आ जाएगी 66 की। आपने डिविडेंड पे किया है 48 करोड़ का, डिविडेंड पेमेंट जो है this is the part of, this is the part of financing activity. तो सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी में 48 करोड़ का डिविडेंड पेड करवा दो, डिविडेंड पेड करवा दो 48 करोड़ का फाइनेंसिंग एक्टिविटी। इसके अलावा आप देख सकते हो 66 करोड़ का आपने इनकम कमाई, जिसमें 48 करोड़ का आपका डिविडेंड पेमेंट कर दिया था, डिविडेंड पेमेंट कर दिया था, तो जो 18 करोड़ है वो आपने अपने पास रख लिया था, जिसकी वजह से ये 92 जो है वो 110 हो गया रिटेन्ड अर्निंग, जिसका अपने को कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन का loss on sale of equipment जो ऊपर 4 करोड़ रुपए का गिवन था आपको, ये वाला reflected transaction in which equipment with an original cost of 12 crore and accumulated depreciation of 5 crore were sold for 3 crore in cash. ये जो इक्विपमेंट जिसपे अपने को 4 करोड़ का नुकसान हुआ था वो आपने 3 करोड़ में सेल किया है। पहली बात तो ये sir sale of equipment is the part of investing activity, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाके sale of plant and equipment दिखा दो 3 करोड़ पॉजिटिव में, 3 करोड़ पॉजिटिव में proceed from sale of equipment. इसके अलावा ये दो ट्रांजेक्शन को और इंपैक्ट करेगा आपके, कौन कौन से सर? यहां पे देखो प्लांट एंड इक्विपमेंट थे, ये 309 से 430 हो गए, लेकिन ये जो 309 था, ये 309 की कॉस्ट थी, इसमें से आपने 12 करोड़ की कॉस्ट का तो बेच दिया, तो माइनस 12 किया तो मेरे पास 297 करोड़ का प्लांट होना चाहिए था, मेरे पास 297 करोड़ का प्लांट होना चाहिए था, लेकिन मेरे पास है कितना 430 का, इसका मतलब मैंने 133 करोड़ का प्लांट परचेज किया है। तो purchase of equipment is the part of investing activity, investing activity में 133 माइनस में दिखा दो addition to property building and equipment के नाम से।
सिमिलरली हमारा डेप्रिसिएशन 194 से 218 हो गया। 194 का डेप्रिसिएशन था, लेकिन इसमें से आपने एक ऐसा प्लांट हटा दिया जिसपे आप ऑलरेडी 5 करोड़ का डेप्रिसिएशन लगा चुके थे, तो माइनस फाइव करके ये 189 होना चाहिए था। लेकिन ये जो 189 होना चाहिए था वो आज कितना देखने को मिल रहा है सर? ये आज देखने को मिल रहा है 218, 218। तो इसका मतलब डेप्रिसिएशन है 29 करोड़ का, और this is the part of operating activity में आप जाके ऐड कर लो 29 करोड़। ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आप जाके ऐड कर लो 29 करोड़। अकॉर्डिंगली आप यहां पे प्लस माइनस करेंगे, आपको आपका net cash provided by operating activity पता चल जाएगा। यहां पे प्लस माइनस करोगे net cash used in investing activity पता चल जाएगा, और यहां पे प्लस माइनस करोगे तो आपको net cash from financing activity पता चल जाएगा। Operating plus financing plus investing तीनों करोगे दैट इज 16, जिसमें आप अपना ओपनिंग कैश ऐड करोगे दैट इज 10, तो आप पहुंच जाओगे 26 पे। बस यही तो आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट होता है। तो एक इजी कैश फ्लो स्टेटमेंट का क्वेश्चन आपके यहाँ पे Cost & FM के MTP में गिवन है। अगर इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो बात ही क्या है। बट पिछले दो अटेम्प्ट से तो Cost & FM के जो पेपर है काफी ज्यादा ट्रिकी एग्जामिनर बना रहे हैं। बट जरूरी नहीं है, देखो पिछले दो पेपर अगर ऐसे आ रहे हैं तो तीसरा पेपर भी ऐसा ही आए। मे बी इस बार थोड़ा सा लीनियंट पेपर आपको देखने को मिल जाए शायद। इसके बाद अगर हम क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 8 जो है उसका पहला पार्ट आपको वर्किंग कैपिटल में से देखने को मिल रहा है, स्टेटमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल, और बी पार्ट छोटा सा पार्ट आपको फाइनेंशियल लेवरेज में से देखने को मिल रहा है, लेवरेज के टॉपिक में से। पहले बात करेंगे वर्किंग कैपिटल की, पहले बात करेंगे वर्किंग कैपिटल की। A proforma cost sheet of a company provide the following data. Material की कॉस्ट है 117, लेबर की कॉस्ट 49, फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट पर यूनिट 98 है, लेकिन इसमें डेप्रिसिएशन 18 पर यूनिट है, तो अपने लिए 98 का यूज कहीं पे भी नहीं होगा, हम तो 98 माइनस 18 80 कंसीडर करके चलेंगे। सिमिलरली टोटल कॉस्ट पर यूनिट 264 में 18 रुपए का तो डेप्रिसिएशन है, तो इसका मतलब हमारे लिए जो रेलिवेंट फिगर होगी दैट विल बी 246। सर प्रॉफिट की कोई रेलेवेंसी नहीं होती हमारे लिए, सेलिंग प्राइस की कोई रेलेवेंसी नहीं हुआ करती। Following additional information is available. Raw material आपको स्टॉक में रखना है 4 वीक का, एवरेज डब्ल्यूआईपी आपको 2 वीक का स्टॉक में रखना है, और ये परसेंटेज कंप्लीशन की बात करें तो मटेरियल 80%, लेबर ओवरहेड 60% कंप्लीट है। फिनिश्ड गुड्स आप 3 वीक्स का रखोगे, डेटर्स का पीरियड 6 वीक्स का रहेगा, सप्लायर का पीरियड 8 वीक का।
टाइम लैग वेजेस में रहेगा 1 वीक का और टाइम लैग ओवरहेड में रहेगा 2 वीक का। And the company sales 1/5 of the output against cash and maintain cash balance of 2,50,000। 1/5 का मतलब होता है 20%। 20% कैश में सेल है, इसका मतलब 80% इज ऑन क्रेडिट और कैश बैलेंस आपको 2.5 लाख रुपए का मेंटेन करना है। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है? Prepare a statement showing estimate of working capital needed to finance a budgeted activity level of 87,000 unit of production. You may assume that production is carried on evenly throughout the year and wages and overhead accrue similarly. Simple सी बात है, 87,000 यूनिट्स की प्लानिंग करके देनी है। तो सर सिंपल सी बात करें, मटेरियल सबसे पहले आप मटेरियल अगर लेते हो तो 87,000 इंटू 117 की कॉस्ट है, डिवाइड बाय 52 वीक इन ईयर, और आप 4 वीक का मेंटेन करते हो तो मल्टीप्लाई 4, it will be 7,83,000। आंसर तो है ही अपने पास, चेक कर लेते हैं, 7,83,000। अगर WIP की बात करें तो सर WIP में मटेरियल आएगा, लेबर आएगा, ओवरहेड भी आएगा। मटेरियल की बात करें तो 80% कंप्लीट है, 117 का 80% होता है 93.6। लेबर 49 का 60% की बात करें तो 29.4 और ओवरहेड 80 का 60% की बात करें तो इट इज 48। इसका मतलब यह है कि वर्क इन प्रोग्रेस में जो यूनिट है, हर यूनिट पे आपने एक्सपेंस लगाया है 171 का। नंबर ऑफ यूनिट आपकी 87,000 डिवाइडेड बाय 52 और मेंटेन करते हो आप 2 वीक्स का, तो ये आ जाएगा 572192 WIP, 572192 WIP। Simple question है, जैसा आप क्लासेस में करते हो बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन गिवन है। इसके बाद फिनिश गुड्स इन स्टॉक है 3 वीक्स का, जिसमें आप 246 की कॉस्ट लगाओगे तो 87,000 यूनिट इंटू 246 डिवाइड बाय 52 इंटू 3 वीक्स का मेंटेन करते हो, इट विल बी 1234731, 1234731। और डेटर्स की बात करें तो 6 वीक्स का है सर, लेकिन 80% ही जो है वो आपका क्रेडिट में चलेगा, तो ये आ जाएगा आपका 1975569, 1975569 बस। इन, और कैश ले लो, कैश तो गिवन ही आपके पास क्वेश्चन में एज इट इज 2.5 लाख का, तो ये आपका ग्रॉस वर्किंग कैपिटल आ जाएगा 48 15 492। इसके बाद करंट लाइबिलिटी में आप सबसे पहले क्रेडिटर्स लेते हो, सप्लायर आपको 8 दिन का पीरियड दे रहा है, 87,000 की आपकी यूनिट्स हैं, 87,000 यूनिट है, मटेरियल की कॉस्ट है 117 डिवाइड बाय 52 into 8, it will be 15,66,000, it will be 15,66,000। Time lag in payment of wages आपका 49 का और पेमेंट ऑफ वेजेस का पीरियड है 1 वीक, तो सर 87,000 यूनिट इंटू 49 डिवाइड बाय 52 It will be 81981, 81981। और जो ओवरहेड है वो है आपका 2 वीक्स का और 80 रुपीज के अकॉर्डिंगली, तो 87,000 यूनिट 80 रुपीज के अकॉर्डिंगली डिवाइड बाय 52 इंटू 2 वीक लेना है, तो it will be 267692, 267692। इन तीनों का टोटल करोगे तो करंट लाइबिलिटी का टोटल आ गया 915673, 4815 492 is the current assets, 915673 is the current liability, so your net working capital will be 2899816। Sir बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, कैश कॉस्ट बेसिस के अकॉर्डिंगली सॉल्व करा हुआ है। जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं, क्वेश्चन कुछ भी ना बोले तो आप क्वेश्चन को कैश कॉस्ट बेसिस पे सॉल्व कर दिया करो। इसके बाद अगर आप देखोगे तो सर एक छोटा सा क्वेश्चन फाइनेंशियल लेवरेज का गिवन है, find out financial leverage from the following data. Net worth given है 50 लाख रुपए की, डेट इक्विटी 3:1 है, तो sir equity is nothing, net worth ही होता है, तो इसका मतलब डेट हो जाएगा आपका 1.5 करोड़ का, डेट हो जाएगा आपका 1.5 करोड़ का। इंटरेस्ट का रेट है 12% का, तो 1.5 करोड़ का, 1.5 करोड़ का 1 करोड़ 50 लाख का 12%, सर 18 लाख रुपए आपका इंटरेस्ट चला जाएगा 40 लाख में से, 40 लाख रुपए में से इंटरेस्ट चला जाएगा तो आपका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो आ जाएगा 22 लाख रुपए का। बस फाइनेंशियल एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, ईबीआईटी अपॉन में EBT, 40 divide by 22, it will be 1.82 round off, 1.82 will be your answer. Sir ये सेम क्वेश्चन आपने अपनी क्लासेस में करे हुए हैं, अगर आपने हमारी क्लासेस ली हुई है आप जाके मैच कर लो, ये सारे के सारे क्वेश्चन जो आपको MTP में देखने को मिल रहे हैं ये सारे के सारे क्वेश्चन आपने अपनी क्लासेस में करे हुए हैं, सेम आंसर है, सेम फिगर्स है। क्वेश्चन नंबर 9 को देखा जाए तो सर ए पार्ट दे दिया आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल के मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल में से, और बी पार्ट दे दिया कैपिटल बजटिंग में से, 6-6 नंबर दोनों की वेटेज और बड़े सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है। कहते हैं Aries limited wishes to raise additional finance 10 lakh रुपए चाहिए इनको for meeting its investment plan, 2,10,000 तो रिटेन अर्निंग की फॉर्म में पड़े हुए हैं। The following are the further detail, debt equity mix 30-70 होगा और cost of debt up to 1,80,000 तो 10% का रेट होगा और एक 80 के बियॉन्ड आपका 16% का रेट होगा। तो सिंपल सी मैं बात करूं, आपका 10 लाख रुपए है, इसमें 30% मतलब 3 लाख रुपए आपका डेट है, उस 3 लाख के डेट में 10% डेट होगा 1,80,000 का। आपको सॉल्यूशन दिखाता हूं इसका। 10% जो डेट है वो होगा 1,80,000 का। टोटल अगर 10 लाख का 30% 3 लाख है तो बच कितना गया, 3 लाख में से एक अस्सी चला गया, एक बीस। सर 1,20,000 होगा 16% डेट, 16% डेट होगा 1,20,000 का।
दस लाख का सत्तर परसेंट आपको इक्विटी रखना है, जिसमें से दो दस तो रिटेन्ड अर्निंग पड़ा हुआ है। तो सर सात लाख में अगर दो दस रिटेन्ड अर्निंग है तो चार लाख नब्बे हजार का आपको शेयर कैपिटल इश्यू करना पड़ेगा। तो चार नंबर का इक्विटी शेयर कैपिटल इश्यू करो, दो दस का रिटेन्ड अर्निंग है, इस तरीके से आपका टोटल दस लाख रुपए बनेगा। और ये क्वेश्चन की पहली डिमांड भी होती है, आपको पैटर्न बताना होता है कि हम जो दस लाख रुपए रेज कर रहे हैं इसका पैटर्न क्या होगा, मतलब इसमें कितना टेन परसेंट डेट होगा, कितना सिक्सटीन परसेंट डेट होगा, कितना इक्विटी शेयर कैपिटल होगा, कितना रिटेन्ड अर्निंग होगा। अर्निंग कमाई चार रुपए, डिविडेंड पे करो पचास परसेंट मतलब दो रुपए, और ग्रोथ आपका टेन परसेंट का। तो अगर मैं डी वन निकालने के लिए जाऊं तो it will be two plus ten percent two point two. Current market price है चौवालीस रुपए का, टैक्स का रेट है fifty percent. Determine the post tax average cost of additional debt. Sir अपने को एडिशनल डेट जो है, केवल डेट, उसकी एवरेज कॉस्ट निकालनी है। देखो ये टेन परसेंट डेट है और पचास परसेंट का टैक्स रेट होगा तो पांच परसेंट, सॉल्यूशन में लिखा हुआ होगा, दिखा देता हूं आपको मैं। तो जो टेन परसेंट डेट है वो आ जाएगा पांच परसेंट और जो सोलह परसेंट है वो आफ्टर टैक्स आ जाएगा आपका आठ परसेंट। अब इन्होंने पांच एक्स एट एक्स ऐसे लिख दिया, ये कैलकुलेशन क्या है मैं दिखा देता हूं। पांच परसेंट जो है, ये जो पांच परसेंट है, ध्यान देना, एक लाख अस्सी हजार था तीन लाख में, मतलब सिक्सटी परसेंट तो पॉइंट सिक्स। सिमिलरली ये आठ परसेंट वाला जो है ये एक लाख बीस हजार तीन लाख में तो चालीस परसेंट। तो एक्चुअल में ये तीन परसेंट बना और ये थ्री पॉइंट टू परसेंट बना, ये सिक्स पॉइंट टू परसेंट ऐसे बना है। तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। This is the second requirement of the question. तीसरे पॉइंट में कहते हैं के आर और के ई निकालो। मैंने आपको ऑलरेडी क्लासेस में बताया हुआ है, अगर क्वेश्चन के अंदर कोई भी डिस्काउंट, प्रीमियम, फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं है तो के ई और के आर इक्वल होंगे, जो कि इसमें नहीं है तो के ई के आर इक्वल ही होंगे। तो आप के ई का के आर का फॉर्मूला लगा लो, डी वन अपॉन में पी जीरो प्लस में ग्रोथ रेट। यहाँ पे भी प्रॉपरली फॉर्मूला अप्लाई किया नहीं गया है, मैं कर देता हूं। K E is equal to D one upon में पी जीरो प्लस जी होता है। डी वन दो रुपए बीस पैसा निकाल दिया था मैंने यहाँ पे, पी जीरो आपका चवालीस रुपए चल रहा है और ग्रोथ आपकी दस परसेंट की है, तो सर इस तरीके से ये पंद्रह परसेंट कैलकुलेट किया गया है, ध्यान देना। और फोर्थ पॉइंट जो है वो कहता है हमें कैलकुलेट करके दे दो अब overall weighted after tax cost of additional finance. तो सर एडिशनल फाइनेंस जो आपने रेज किया था उसमें चार नब्बे इक्विटी था, दो दस रिजर्व था, टेन परसेंट डेट वन एट्टी का था और सिक्सटीन परसेंट डेट वन ट्वेंटी का था। Four ninety divide by ten lakh, two ten divide by ten lakh, one eighty divide by ten lakh, one twenty divide by ten lakh, आपने वेट्स निकाल लिए। के ई निकाला पंद्रह परसेंट, के आर सेम रहेगा पंद्रह परसेंट, टेन परसेंट डेट का रेट निकाला था पांच परसेंट और सिक्सटीन परसेंट वाले का निकाला था आठ परसेंट। जस्ट मल्टीप्लाई करके टोटल कर लो, आपको आपका आंसर मिल गया twelve point three six percent will be your weighted average cost of capital. Simple question है, सेम क्वेश्चन आपको अपनी क्लासेस में देखने को मिल जाएगा weighted marginal cost of capital की हेडिंग्स में। और लास्ट जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है वो दिया गया आपको कैपिटल बजटिंग में से। Anu limited is examining two mutually exclusive investment proposals. The management uses NPV method to evaluate new investment proposal. NPV निकालना है। Depreciation is charged on straight line method. Other details relating to these proposal are. आपके पास दो प्रपोजल है एक्स और वाई, और आपको दे दिया है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इसका मतलब कैश इनफ्लो तक जाने के लिए आपको इसमें से टैक्स माइनस करना है, डेप्रिसिएशन एड बैक कर देना है। प्रोजेक्ट की कॉस्ट नब्बे लाख और एक करोड़ अस्सी लाख है, साल्वेज वैल्यू भी है इसकी वन ट्वेंटी वन फिफ्टी, इसकी लाइफ चार साल है, इसकी पांच साल है, और प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर आपको दस परसेंट के लेने हैं, टैक्स का रेट थर्टी परसेंट लगाना है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे फैक्टर गलत लिखे हुए हैं थोड़ा सा, यहाँ पे केवल चार साल के फैक्टर लिखे हुए हैं जबकि देने चाह रहे थे ये पांच साल के, तो प्रिंटिंग मिस्टेक है। देख लेते हैं एक बार कौन सा मिस है। पहले साल का तो ठीक लिखा हुआ है, दूसरे साल का भी ठीक है, तीसरे साल का भी ठीक है, चौथे साल का मिसिंग है, तो चौथे साल का यहाँ पे लिखना था पॉइंट सिक्स एट थ्री जीरो और पांचवें साल का इन्होंने दे ही दिया है। You are required to advise the company और एनपीवी मेथड यूज करना है। तो सर एनपीवी यूज करने के लिए सबसे पहले आपको कैश इनफ्लोज की जरूरत पड़ती है। तो कैश इनफ्लोज आप कैलकुलेट करोगे, एक स्टेटमेंट बनाओगे, प्रपोजल एक्स और वाई कॉपी पेस्ट करेंगे तेरह लाख और चौबीस लाख पचास हजार, इसमें से माइनस करेंगे tax at the rate of thirty percent, tax at the rate of thirty percent, तो हम पहुंच जाएंगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे। एड बैक करेंगे डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन की कैलकुलेशन होगी ninety lakh divide by ninety lakh minus one lakh twenty thousand divide by four, और similarly one crore eighty lakh minus one fifty divide by five, ये आपके डेप्रीशिएशन आ जाएंगे। आप अपने एनुअल कैश इनफ्लोज पे पहुंच जाओगे। पहले प्रोजेक्ट की लाइफ चार साल की थी, तो आपको चार साल के फैक्टर का पहला एडिशन कर लेना था, तो अकॉर्डिंगली ये आपका आ जाएगा three point one nine one six nine eight. तो ध्यान देना ये थ्री वन सिक्स नाइन एट नहीं है, ये three point one six nine eight है। सिमिलरली ये थर्टी सेवन थाउजेंड और ये कुछ नहीं है, ये फैक्टर है, ये कॉमा वगैरह लग गया होगा इसके गलती से, ये है three point seven nine zero seven. Annual cash inflows को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, ये present value of annual cash inflow आ गई। लास्ट ईयर में जो साल्वेज वैल्यू उसको अलग से कंसीडर कर लिया, एक लाख बीस हजार इंटू पॉइंट सिक्स एट थ्री आ जाएगा क्योंकि चौथा साल है, यहाँ पे 150 मल्टीप्लाई बाय point six to zero nine आ जाएगा क्योंकि फिफ्थ ईयर है। दोनों को ऐड किया, present value of cash inflow का टोटल आ गया, जिसमें से इनिशियल कैश आउटफ्लो जो है 90 लाख और 1 करोड़ 80 लाख माइनस करोगे, आपको आपका एनपीवी पता चल गया, जिसमें एनपीवी वाई का ज्यादा है तो वाई शुड बी सिलेक्टेड। तो इस तरीके से आपको ये cost of project that is capital budgeting का क्वेश्चन सॉल्व करना। इसके बाद तो देखो लास्ट क्वेश्चन अपने को पता ही है सर थ्योरी होता है, और मेरा तो सजेशन यही कहता है हमेशा, जब आपके पास ऑप्शन है प्रैक्टिकल और थ्योरी में, सर मेरे को सेवन एट नाइन टेन में से चार में से तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, सेवन एट नाइन अटेम्प्ट करूंगा ना, क्यों दसवें के अंदर फंसूंगा? आप आता ही नहीं है कुछ भी तो जाना पड़ेगा थ्योरी के लिए, अदरवाइज तो देखो थ्योरी अटेम्प्ट करने का मुझे नहीं लगता कोई लॉजिक है, अगर आपका प्रैक्टिकल स्ट्रांग है, आपको प्रैक्टिकल आता है तो। Write short note any three of the following, commercial paper पे लिखना है, danger of too high amount of working capital, blockage of amount, CAPM capital asset pricing model और एनपीवी पे लिखना है। तो इसमें भी आप बहुत इजीली तीन पे लिख सकते हो। आई थिंक सीएपीएम और एनपीवी पे लिखना तो कोई मुश्किल बात है ही नहीं, प्रैक्टिकली आप पढ़ते हो। इसमें से दोनों में से कॉमर्शियल पेपर मेरे हिसाब से इजी पड़ेगा, बाकी वर्किंग कैपिटल पे भी आप लिख सकते हो क्योंकि वर्किंग कैपिटल हम प्रैक्टिकली चैप्टर करते हैं, इस वजह से आप वर्किंग कैपिटल पे भी लिख सकते हो। ज्यादा वेटेज तो है नहीं, चार चार नंबर की वेटेज है, तो आप चार से पांच पॉइंट वगैरह बना के इसमें लिखने की कोशिश करो। बाकी इंस्टीट्यूट ने इसका आंसर तो दे ही दिया है, तो आप एक बार रीड करके देख लेना। जैसे आप कॉमर्शियल पेपर पे पांच पॉइंट देख पा रहे हो, वर्किंग कैपिटल पे चार पॉइंट देख पा रहे हो, सीएपीएम पे फॉर्मूला वगैरह लिखना होता है, एनपीवी में भी आप इस तरीके से चाहो पैराग्राफ में लिख दो, नहीं तो पॉइंट्स में लिखो, मेरे हिसाब से ज्यादा बेटर रहेगा। तो ये था आपका Cost & FM का MTP, जो कि सिलेबस 2016 के लिए इंस्टीट्यूट ने दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए रिलीज किया। नो डाउट इंस्टीट्यूट ने इसके सॉल्यूशन ऑलरेडी रिलीज कर दिए थे, आप खुद भी देख सकते थे, बट कहीं ना कहीं मैंने यही सोचा कि कुछ मिस्टेक्स भी है, क्लेरिकल मिस्टेक कह दो, प्रिंटिंग मिस्टेक कह दो, और थोड़ा सा आपको अगर समझा दिया जाए तो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल ये रहेगा। बस इस वजह से हमने ये वीडियो आपके लिए बनाया है। बाकी आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिए और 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 अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि अगर आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला, और जिनके भी साथ आप शेयर करोगे वो आपको देंगे दुआएं, अकॉर्डिंगली आपका एग्जाम पास होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आपने हमारे Telegram channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। इस बार के लिए तो नो डाउट हमारी Test series कंप्लीट हो चुकी है, बट नेक्स्ट टाइम के लिए हम ऑफकोर्स Test series दोबारा से लॉन्च करेंगे, क्योंकि हर बार हम एग्जाम से पहले Telegram channel के थ्रू ही मेरे जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सबके लिए मैं Test series आपके लिए कंडक्ट करता हूं। बाकी Revision Series आपकी चल रही है, काफी कुछ हमने रिवीजन के लिए ऑलरेडी डाल दिया है, करवा दिया है, अपलोड कर दिया है, बट फिर भी अभी कुछ टॉपिक्स अगर बाकी बचे हुए हैं तो आप देख सकते हो। बाकी अगर आपने अभी तक Revision Series नहीं भी देखी है, प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे यूट्यूब चैनल की, प्लेलिस्ट में आप जाओ, जिस सब्जेक्ट का आपको रिवीजन देखना है वो देखिए। वहां पे आपको cost accounting, cost FM, OMSM, SCM और एसएफएम इनकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। जितना भी हमसे पॉसिबल हुआ उतना हमने रिवीजन आपको देने की कोशिश करी। हालांकि मैं नहीं कहूंगा कि 100% रिवीजन वहां पे, हाँ कॉस्ट अकाउंटिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट है हमारा वहां पे, बट बाकी में कुछ कुछ चैप्टर जो कि आपको हेल्प करेंगे no doubt exam point of view से, वो आप वहां से बेनिफिट ले सकते हो। तो this is all about for today, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.